हेलो एवरीवन, सर हम लोग आज बात करेंगे सर आपसे कुछ एमटीपी के क्वेश्चंस को लेके। जो इस बार क्वेश्चन आया है उसके अंदर में कुछ क्वेश्चंस में स्टूडेंट्स को डाउट हुए हैं, तो हम उसको लेके आपसे बात करेंगे। चलिए बात करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 4B। Students ने बोला कि 4B बहुत अलग है, कैसे करें सर, समझ में नहीं आया। तो चलिए देखते हैं क्या है। Miss Veena is engaged in the business of selling magazines. सब बहुत ईजी है बेटा, एनटीओ अगर तुमने ढंग से किया, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस, तो आपसे एकदम आराम से हो जाना चाहिए। Several of his customers pay money in advance for subscribing his magazines. तो मैगजीन सब्सक्राइब करने के लिए लोग एडवांस भी दे देते हैं। अब चीज़ को समझो, अगर आप कस्टमर से एडवांस ले रहे हो तो कस्टमर आपका डेटर होता है। डेटर से अगर एडवांस ले लिया, डेटर क्या होता है, जिससे रुपया लेना है। अगर आपने उससे एडवांस ले लिया तो बट ऑब्वियस है सर जी, आपका डेटर एक तरीके से एडवांस डेटर हो गया, उससे रुपया लेना नहीं है, उसने पहले दे दिया है, तो वो आपके लिए एक लाइबिलिटी क्रिएट हो जाती है, जिसका परफॉर्मेंस आप या ऑब्लिगेशन आप सर जी आने वाले समय में पूरा करेंगे अपने साइड से। Information related to the year ended 31 March 22 has been given below. तो ईयर एंड हमारा क्या है, 31 मार्च 2022, ये ध्यान रखना, करेक्ट है। तो हमारा करंट ईयर क्या हो गया, 1/4/2021 से 31/3/2022। On 1/4/2021 he had a balance of 3 lakh advance from customer. Customer से एडवांस मिला हुआ है 3 लाख रुपए का। पहला चीज तो ये समझ लो कि इस चीज को हम लोग बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड में लिखते हैं, एडवांस फ्रॉम कस्टमर, ठीक है, ये ध्यान रखना। कितना रुपया, 3 लाख। अच्छा ठीक है, अभी तो वो बनाना नहीं है लेकिन समझ तो लो पूरा। Of which two lakh twenty five thousand is related to the year 21-22, मतलब इस 3 लाख में से 2,25,000 जो है वो सर जी 2021-22 से रिलेटेड है, और जो बाकी है वो 2022-23 से रिलेटेड है, मतलब नेक्स्ट ईयर का, और 75,000। मतलब सर जी हमारा 3 लाख में से 2.25 तो इसी साल यूज हो जाएगा, इसी साल से रिलेटेड है। आगे while remaining pertains to the year 22-23, ठीक है, during the year 21-22 he made a cash sale of 7,50,000। बंदे ने कैश सेल कितने का किया है, 7,50,000 का, और जो बाकी इसका एडवांस के थ्रू एडजस्टमेंट होगा वो उसका सेल है। You are required to compute the total income for the year 21-22, ठीक है, तो 21-22 में उसका टोटल इनकम कितना हुआ, बात करो। सबसे पहले तो जो कैश सेल हुआ वो इस साल का इनकम है, यस और नो। कितने का कैश सेल, 7,50,000। मेरे को पिछले साल 3 लाख रुपए एडवांस मिला हुआ था। ये बैलेंस कब का है, देखो ये बैलेंस है हमारा 1/4/2021 का, मतलब पिछले साल के क्लोजिंग में 3 लाख रुपए एडवांस मिला था, तो 2,25,000 इस साल से रिलेटेड मिला हुआ था। उन लोगों ने पहले इस साल का दे दिया था, तो क्या इस साल उन्होंने दिया होगा, नहीं। तो sir ji add advance received previous year for current year, कितने का, 2,25,000 का। तो 7 2 9, बेसिकली नौ लाख पिचहत्तर हजार सर हमारा क्या हो गया, टोटल इनकम हो गया इस साल का, ये समझो, क्योंकि मेरे को ऑलरेडी ये मिल चुका था तो मेरे को इस बार तो नहीं मिलेगा, तो इस बार जो कैश सेल है उसमें ये दो लाख पच्चीस हजार जुड़ा हुआ नहीं है। अब अगर मेरे को एडवांस फ्रॉम कस्टमर का अगर अकाउंट बनाना हो, क्योंकि एडवांस फ्रॉम कस्टमर मेरे लिए लायबिलिटी है, तो लायबिलिटी का opening balance by balance BD sir जी इक्कीस बाईस से रिलेटेड और बाईस तेईस से रिलेटेड दो पच्चीस सेवेंटी फाइव थाउजेंड तीन लाख। अब समझ गए चीज़ को, क्लियर है पक्का? आगे बढ़ते हैं। Total money received during the year if the closing balance in advance from customer is दो लाख पचपन हजार। क्लोजिंग बैलेंस तो थर्टी वन थ्री ट्वेंटी टू को सर जी इसका closing balance to balance CD कितना रुपया बोल रहा है, two lakh fifty five thousand. चीज को समझो। अब मेरे को एक बात बता, इसमें बाईस तेईस का पिछले बार से कितना मिला हुआ था, सेवेंटी फाइव थाउजेंड, तो और कितना मिला होगा, और कितना मिला, ये तो पहले से ही मिला हुआ है, पिछले साल का सेवेंटी फाइव थाउजेंड है ना, यस और नो। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो एक लाख अस्सी हजार इस बार रिसीव्ड हुआ है फॉर नेक्स्ट ईयर्स, यस और नो, करेक्ट है, कोई दिक्कत इसके अंदर में? नाउ ये मिला हुआ है। अब सर ये दो लाख पच्चीस हजार जो टोटल एडवांस है उसमें से दो पच्चीस इस साल से रिलेटेड है, तीन लाख में से, तो वो इस साल के सेल में चला जाएगा, टू सेल्स अकाउंट। जैसे आप इनकम एक्सपेंडिचर में लिख देते थे टू इनकम एक्सपेंडिचर जो करंट ईयर का होता था, वही टू सेल्स बोल के आ गया। अब दो पच्चीस, दो पचपन, ये तीन लाख, तो कितना रुपया इस बार आपको मिला बाई बैंक अकाउंट या by receipt and payment account जो आप लिखते थे, बैलेंसिंग फिगर। सर जी दो लाख पचपन प्लस दो पच्चीस कितना होता है टोटल, दो दो चार, चार लाख अस्सी हजार। चार अस्सी में से तीन लाख पहले से मिला हुआ था, मतलब इस साल एक लाख अस्सी हजार का मिला है, जो कि हम यहीं पे निकाल चुके थे। अब मेरे से क्वेश्चन क्या पूछा है, total money received, total money received. तो अगर मेरे से कोई पूछे टोटल कैश रिसीव्ड, तो अगर हम आपको बोले एक तो कैश सेल, इससे पूरा पैसा मिला होगा, यस और नो, कितना मिला, साढ़े सात lakh, plus advance received this year, इस साल कितने का एडवांस मिला सर, एक लाख अस्सी हजार का, यस और नो, करेक्ट है। तो टोटल कितना हो गया, नौ लाख तीस हजार। क्या कोई दिक्कत इसके अंदर में? खत्म हो गया सब। ये आठ मार्क का सम है, देखा जाए तो कुछ भी नहीं है इस सम में, एकदम इजी है, आप देख लो, कोई डाउट है तो पूछो।
Now sir coming to the true false, इस बार ट्रू फॉल्स बहुत अच्छा दिया है। State with reasons whether the following statements are true और false. Prior period item need not be separately disclosed in the current statement of PL, गलत है सर। प्रायर पीरियड आइटम जो पुराना गलती हुआ हुआ है, याद करो हम लोग जो करते थे पार्टनरशिप, उसके अंदर में पुराना कुछ गलती सामने आता था तो उसको हम लोग अलग से शो करते थे ना, तो उसको इस साल दिखाना भी पड़ेगा, उसका क्या प्रॉफिट आ रहा है, नहीं आ रहा है, इंपैक्ट क्या आ रहा है उसका प्रॉफिट का, ये सारा चीज़ आपको बताना पड़ेगा। तो it is false. Capital plus long term liability equal to fixed asset plus current assets plus cash minus current liabilities. देखा जाए तो ये चीज़ गलत हो गया, लोग इसको बोलेगा सही है, बट कैश आ गया मतलब करंट एसेट में तो ऑलरेडी कैश है, तो आप तो दो बार कैश ले लिए, इसलिए ये चीज़ गलत हो गया है, तो ये भी फॉल्स है सर। आगे, the sale value of the by product is credited to trading account, sorry it is credited to manufacturing account. Discount at the time of retirement of a bill is a gain for the drawee. जब आप जल्दी पेमेंट कर रहे हैं तो आपको सर जी उसका फायदा मिलता है ना, तो it is a gain for drawee, true है sir. If a partner retire then other partners have a gain in their profit sharing ratio, yes sir they gain, उसका हिस्सा वो लोग अपने बीच में बांट लेता है। Net income in case of person practising vocation is determined by preparing profit and loss account, false. जो बिजनेस करते हैं, ट्रेडिंग करते हैं, उनके लिए ट्रेडिंग पीएल है, जो वोकेशन करते हैं उनके लिए इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट है, जिससे पता चल जाता है कि भाई बेसिकली उनको प्रॉफिट कितना हुआ, करेक्ट है, ये ध्यान रखना। साथ में सर रेक्टिफिकेशन हमने बहुत इंपॉर्टेंट आपको बोला, ये जरूर करके जाना। The following mistakes were located in the books of a concern after its books were closed and suspense account was opened in order to get the trial balance agreed. अब ट्रायल बैलेंस बनने के बाद आया, सस्पेंस को ओपन किया। Find out the nature and amount of suspense account and pass entries including narration for the rectification of the above errors in the subsequent years book. देखो कितना खतरनाक बात बोला, in the subsequent years book, ये ध्यान रखना। Now sales day book was overcast by 7000, subsequent year book है मतलब after preparation of final account हो चुका है। ऊपर में दिया ट्रायल बैलेंस एग्री नहीं किया, नीचे लिख दिया ये लाइन, तो आप क्या करेंगे, आप सस्पेंस बोल के काम करने लगेंगे, नहीं पीएल एडजस्टमेंट, सारा नॉमिनल ACCOUNTS को पीएल एडजस्टमेंट से रिप्लेस कर देना। सेल्स डे बुक ओवरकास्ट है तो सेल को कम करना है, तो sale account debit to suspense basically. अब यहाँ ये सेल कैंसिल होके क्या हो जाएगा, PL adjustment account debit to suspense account. समझ गए चीज को, क्लियर है पक्का सर, कोई दिक्कत इसके अंदर में, ये ध्यान रखना। आगे बात करते हैं नेक्स्ट सर जी, next legal expenses 7670 paid to mister Bansal was debited to his her personal account, his और पर्सनल अकाउंट। लीगल एक्सपेंस जो पे किया है वो बंसल के नाम से कर दिया, तो उसने बंसल टू बैंक किया, करना क्या चाहिए था, लीगल एक्सपेंसेस टू बैंक, तो लीगल एक्सपेंस डेबिट होना चाहिए था और बंसल को आप क्रेडिट करिए, तो लीगल एक्सपेंस तो डेबिट कर नहीं सकते, खर्चा है, खर्चा को रिप्लेस किससे करोगे, पीएल एडजस्टमेंट, तो again PL adjustment debit to Bansal. Sir ji general expenses of 4900 was posted in the general ledger as 9400। इन्होंने क्या किया सर जी, जनरल एक्सपेंस 4900 को 9400 लिख दिया, तो आपने क्या ज़्यादा लिख दिया एक्सपेंस? यस सर। तो एक्सपेंस कम करना है तो पीएल एडजस्टमेंट को क्या करेंगे सर जी, क्रेडिट करेंगे। कितना से, 9400 माइनस, माइनस 4900, 4500 से सर जी खर्चा ज़्यादा हो रखा है, तो पीएल एडजस्टमेंट को क्रेडिट करो और सस्पेंस अकाउंट को क्या कर दीजिए, डेबिट कर दीजिए, खत्म। अब बिल रिसीवेबल ऑफ 1550 was pass to the bills payable book, the bill was given by Jay. अब बताओ एंट्री क्या होगी, bill receivable bills payable book है, यहाँ पे जय नाम है, बिल्स रिसीवेबल को हम लोग बिल्स पेएबल बुक में डाल दिए, ये तो नॉर्मल एंट्री है, इसके अंदर में कोई लफड़ा ही नहीं। बिल रिसीवेबल है तो बिल रिसीवेबल अकाउंट डेबिट होगा, और बिल्स पेएबल में डाला है तो बिल्स पेएबल को क्रेडिट किया होगा, तो अब बिल्स पेएबल को डेबिट कर दो, तो B R account debit, B P account debit to क्या लिखेंगे, जय अकाउंट। समझ गए चीज को, क्लियर है। Cash receive from Deepak was debited to Vivek account, cash receive हो रहा है। अब इसमें बच्चा क्या करेगा, फट करके विवेक को क्रेडिट करेगा, दीपक को डेबिट कर देगा। Sir ji cash receive from Deepak, तो cash account debit to Deepak होना चाहिए था, यस और नो। बंदा किसको कर दिया है, बंदा कर दिया है विवेक को डेबिट, तो गलत हुआ, तो विवेक को क्रेडिट करो पहले तो, टू विवेक, और क्रेडिट होना क्या चाहिए था, दीपक होना चाहिए था, और ऊपर डेबिट किसको करो, सस्पेंस को करो। समझ गए चीज को, क्लियर है ये चीज, ध्यान रखना। A sale of 25,000 to Reema was wrongly debited to the account of Shikha. A sale of 25,000 to Reema, 25,000 का हम लोग सेल किए थे किसको, रीमा को। Reema sale credit, Reema debit, was wrongly debited to the account of Shikha. ये सबसे इजी था, तो sir ji Reema account debit to Shikha कर दीजिए, कुछ सोचने का दरकार ही नहीं है इसके अंदर में। आगे, while carrying forward the total of one page of purchase book to the next, the amount of 21690 was written at 21960. तो ज़्यादा लिख दिया है, देखिए डिफरेंस कितना है, डिफरेंस आ रहा है 270 रुपये का। तो क्या हम लोगों ने परचेस को ज़्यादा लिख दिया है? यस सर, तो परचेस को कम कर दीजिए, तो परचेस कम होगा तो परचेस को क्रेडिट करेंगे, तो टू पी एल एडजस्टमेंट debit कर दो सस्पेंस को 270 रुपया से, तो basically suspense account debit to P L adjustment account 270 रुपया, ये ध्यान रखना। 7000 due by mister Surya was omitted to be taken to trial balance. इसको हम लोग लिखना भूल गए, बताओ इसका क्या होगा? तो लिखना है अब इसको, इसको शेड्यूल ऑफ डेटर से नहीं भूले, इसको लिखना भूल गए, तो बेसिकली डेटर डेबिट होगा, तो sundry debtor account debit, sundry debtor में डेबिट कर दो, ट्रेड रिसीवेबल को डेबिट कर दो, जिसको करना कर दो, टू सस्पेंस कर दीजिए 7000 रुपया। समझ गए चीज़ को, क्लियर है पक्का सर? और इसके बाद अपना सस्पेंस अकाउंट बना के काम कर लीजिए। क्या चीज़ क्लियर रहेगा पक्का सर? ये ध्यान रखना, क्या चीज़ क्लियर है, सेटल्ड है। हमने आपको बता दिया जो काम का था आपके लिए, तो थोड़ा ढंग से इसको करिए। पेपर बहुत ईजी लग रहा है, जिस हिसाब से इन्होंने एमटीपी दिया, अगर ऐसा ही सम दे देता है तो जो थोड़ा सा ट्रिकी पार्ट था वो हम आपको बता दिए। सम का लास्ट तक पढ़ना पहले तो पता चलेगा सब्सिक्वेंट ईयर है तो समझ जाना पीएल एडजस्टमेंट यूज होगा। समझ गए चीज़ को, thank you. आप इसको देखिए, अगर मेरे को कुछ और इंपॉर्टेंट लगेगा तो डेफिनेटली हम आपसे बात करेंगे। Till then do take care of yourself and thank you sir.